आईटिया मंडी में रोजगार मेले लगाने का क्रम निरंतर जारी है इसी के तहट आईटिया मंडी में रोजगार मेले लगाने का क्रम निरंतर जारी है इसी के तहट आईटिया मंडी में रोजगार मेले लगाने का क्रम निरंतर जारी है इंडरस्टिस प्राइवेट लिमिटेड द्वारा 34 युवाओं को रोजगार मोहिया करवाया गया शाक्षातकार में ITI पास वा जुलाहिमा में पाउस आउट होने वाले फिटर इलेक्टरेशन मेकैनिक इलेक्टरेशन टर्नर वा मशिनिस्ट 90 अभ्यारतियों को शाक्षातक के संदर में जानकारी देते हुए ITI मंडी के प्रधानचारय शिवेंद्र डोगरा ने संबंदित कंपनी का युवाओं को रोजगार मोहिया करवाने के लिए आवार व्यक्त किया साथ ही उन्होंने बताया कि ITI मंडी में समय समय पर ऐसे रोजगार केंप लगाये जाते हैं ताकि युवाओं को जादा से जादा रोजगार मोहिया करवाया जा सकें जो है वो अपनी ITI से और डिफरेंट ITI के अपेर हुए हैं और कंपनी लगवग तीस केंडिडेट को जो है वो स्लेक्ट करेगी कंपनी द्वारा एक साल के लिए फिक्स टर्म उसमें रहेंगे तथा पचात्तर सो रपे इनको सेलरी मिलेगी और उसके बाद जो है अगर एक साल के बाद इनकी परफॉमेंस अच्छी रही तो कंपनी द्वारा इनको रेगुलर किया जाएगा और कंपनी द्वारा जो है अधर फैसलिटीज भी दी जा रही हैं जैसे कि ट्रांस्पोर्टेशन फैसलिटी और सबसेडाइज केंटीन फैसलिटी तथा इसके साथ ही मैं युगाओं को संदेश देना चाहूंगा कि आजकल आई टी आई में डिमिशन का दोर भी चला हुआ है और फर्स्ट राउंड में जो है वो 14 जुलाई तक जो है केंड केंडिडेट्य है जो है वो ओन लाइन अप्लाई करने के लिए हमरे स्ताफ की सहाःता लेकर तक यहां ऐत आई डि में आकर अप्लाई कर सकते अगर ITI में candidate admission लेते हैं तो वो इंडस्ट्री में रोजगार भी प्रापत कर सकते हैं तथा साथ में ही अगर किसी ने रोजगार नहीं करना हो तो वो अपना कोई काम भी कर सकता है या अपना छोटा बेफसाय जो है वो शुरू कर सकता है और ITI मंडी में अगर कोई बच्चा admission लेता है तो उसको 100% जो है वो जो एक गरंटी है